हेलो नमस्ते बहुत बहुत स्वागत है आपका और फ्रेंड्स यह जो प्लांट है यह प्लुमेरिया का है और यह मेरा कटिंग से लगा हुआ पौदा है अगर आपने मेरे प्रिवेस वीडियो में देखा होगा कि कैसे मैंने इसकी कटिंग लगाई थी तो देखिए अब इसम अब प्लांट होता है बहुत सुंदर कलर किसमें फ्लावरा आते हैं तो एक वोगन विला का प्लांट यहां पर लगा हुआ था मैंने उसी का ही एक कटिंग लेके तयार किया है वह आज की वीडियो में दिखाऊंगे किस तरह से वागन विला को आप जल्दी से जल्दी ग्र कर सकते हैं तो उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करेगा और मेरे दीगई जानकारी आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना मत भूलेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपन बेजिए अभी समय बंद नहीं कोई बीपती नहीं है क्योंकि मैंने इसको रिपार्ट कर दिया है वह की झब गई तो सारी कि जड़ गई कि तो चलिए को रहे इसके मैंने कटिंग के थेधरूब और कि ढूंग को दिखाती को ऑपत्ट Islands मायमें लावित को धोकि की तो کی मट्टी के गंबले में लगा हुआ था और इस मट्टी के गंबले में काफी सालों से ये प्लांट लगा हुआ है और कुलर की टंकी में पहले सरसोगी थी तो देखिए निकालते हैं अपनी कटिंग और हमें कटिंग किस तरह से लेनी है वो पहले बता दूँ देखिए पैंसिल मोटाई कि कत्टिंग हो और न मेशंचा मेढने कट्टिंग मेल ने लींजा में लिए आप को यह तिर्चा कट कर लीघže कटिंग वगरा होती ना वो जल्दी से आसानी से उग जाती है तो यह दिखिस को मैं इस तरह से मैंने तिर्चा कर लिया है और मैंने आज जब मैं यह कटिंग लगा रही हूं उससे पहले ही मैंने प्लुमेरिया की कटिंग को शिफ्ट किया था और आपने अगर वीडियो को द कापस पिर मैंने देखी इसी तरह से इसमें इस कटिंग को लगा दिया कोई फंगि साइड यहाँ पर यूज नहीं किया है क्योंकि प्लुमेरिया ज़स्स निकाल कर मैंने शिफ्ट की किया था और उसी ्चल्चा डबे में इस बोगन विला की कटिंग को लगा दिया यह जो मैं कटिंग लगा रही हूँ यह फरवरी में लगा रही हूँ और इसके अपडेट और रिजल्ट भी आपको दिखाऊँगी तो फ्रेंड्स आफटर वन मन्थ के बाद का यह वीडियो मैं आपके लिए लेके आई हूँ तो देखे यहाँ पर तीन कटिंग मैंने लगा दी थी तीन में से मुझे यहाँ पर दो का जो रिजल्ट है वो अच्छा नहीं दिख रहा है पर एक में अच्छे से ग्रो हो गया है तो आज मैं उसको ही शिफ्ट करने वाली हूँ एक छोटा सा प्लांटर लेके आई हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है इसमें लिफ्स बहुत अच्छे से आ गई है हो सकता है इसमें रूट्स भी आ गई हो तो चलिए इसको शिफ्ट करते हैं पतियां तो बहुत अच्छी लग रही थे देखने में और कोको पीट ही है कुछ नहीं बस सिंपल से हम लोग पानी डालते थे और कोको पीट में वैसे ही नमी रहती है थोड़ा सा ही पानी इसको जरूट पड़ता है तो बस क्या करना है जैसे मैंने प्लुमेडरिय की कटिंग को शिफ्ट किया था मैंने मटी में जो घमला में में को कोपीट करने वाली हूँ इसको कोको पीट डाल दिया और धिरे धिरे से टैप टैप करते हुए मैं कंचिंग को निकाल गई थी क्योंकि मुझे लगा जब आकर आप किसी भी चीच को ऊपर खीच रहे हो ना जिसकी रूट हो तो रूट क्या होती है जकर लेती है आसपास के एरिया को तो ऐसा एसास हो रहा था कि थोड़ा सा नीचे से मट्टी को बाइंड या ये कोको पिट को किसी ने बांद के रखा हुआ तो धीरे-धीरे खी कि कटिंग भी मेरी लग गई है तो चली का लेते हैं इसको रीपोर्ड वुटि बहुत अच्छी बहुत है रूट आई हैं तो आपकर कोई भी कुए कटिंगë तो इस तरह से त्राय कर सकते है इसका रिजरट भी बहुत अच्छा आता है आपने खुद मेरे वीडियो में ल occup का सबस्क्राइबं 20 your match plant पिर उसके बाद कोको पीट बने ही रख्तोंगे को को कड़buch डालने के बाद मैं वापस सी मट्टी डालोंगी तो देखी इसमें मुझे कोई भी रूट नहीं दिख रही है सेकंड वाली कटिंग में तो वापस मैं इसको डाल देती हूँ और अगर रूट वगएरा आनी होगी तो आ जाएंगी नहीं तो फिर मेरा एक प्लांट तो तयार हो गया तो फ्रेंट्स ये सिंपल सा टेकनिक है अगर आप कोई भी कटिंग लगाना चाहते हैं तो बहुत आसानी से लग जाएगी बस आपको धैर रखना है क्योंकि कोई भी चीज ना एक दिन में तो तयार होती नहीं है अगर आप कोई भी बीज भी लगा रहे हैं तो बीज से अग अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो अगर अच्छा लगा प्लीज लाइक करिएगा मेरे चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा